Hello Guys, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Automobile University में। तो गाइस, आज का जो हमारा टॉपिक है वो होने वाला है engine management system part two. Part one में हमने कुछ Sensors को कवर किया था, ये है उसका सेकंड पार्ट और इसमें हम कुछ नए Sensors को कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको ऑटोमोबाइल से रिलेटेड जानकारियाँ मिलती रहें। Engine management system, अब एक जो Engine Management सिस्टम है वो काफ़ी सोफिस्टिकेटेड इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल सिस्टम है जो कि हमारी मॉडर्न Cars में यूज़ किया जाता है ऑप्टिमाइज़ करने के लिए इंजन के परफॉर्मेंस को और मैनेज करने के लिए। अब ये करता कैसे है, ये वेरियस sensor और का जो डाटा होता है उसको कलेक्ट करता है, इंटीग्रेट करके एक्चुएटर से काम करवाता है। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे कि हम समझ सकते हैं fuel injection, ignition timing, air fuel mixture और मेन पर्पस जो होता है हमारे Engine Management सिस्टम का वो होता है इमिशन को कंट्रोल करना। प्राइमरी पर्पस है हमारे ईएमएस सिस्टम का इंश्योर करना है कि इंजन एक ऑपरेट जो है वो काफ़ी एफिशिएंटली कर रहा है, सेफली कर रहा है और इन्वायरमेंट के रेगुलेशंस को फॉलो कर रहा है और प्रोवाइड कराना एक डिलीवरी पावर और फ्यूल इकोनॉमी। चलिए अब हम बात करते हैं वर्किंग ऑफ मैनेजमेंट सिस्टम, यानी कि working of engine management system के बारे में हम समझेंगे कि वो कैसे काम करता है। उदाहरण के तौर पे यहाँ पे हमारे पास है कैमशाफ्ट पोजीशन sensor. अब कैमशाफ्ट पोजीशन sensor का काम क्या होता है कि इसका ये काम होता है कि ये पिस्टन्स की पोजीशन को बताता है कि जो हमारा फायरिंग ऑर्डर है किस पोजीशन में चलना है। अब कैमशाफ्ट पोजीशन जो है पहले पिस्टन की पोजीशन हमारे ईसीएम को बताएगा कि पहला जो पिस्टन है वो हमारा कौन से पोजीशन पे है, वो टॉप डेड सेंटर में है, बॉटम डेड सेंटर में है। इसके सिग्नल प्रोवाइड करने पे जो सिग्नल जाएगा वो जाएगा ईसीएम पे। अब ईसीएम क्या करेगा, उसके बिहाफ पे हमारे फायरिंग ऑर्डर को सेट करेगा और इग्निशन कॉइल को जो है कमांड देगा कि आपको कौन से सिलेंडर में फायरिंग करनी है। तो इस तरीके से हमारा काम करता है Engine Management सिस्टम। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फ्यूल प्रेशर sensor, यानी कि फ्यूल प्रेशर sensor जो है वो हमारी गाड़ियों में क्यों यूज़ किया जाता है, इसका क्या काम होता है, चलिए समझते हैं। अब एक फ्यूल प्रेशर sensor जो है उसको फ्यूल रेल प्रेशर sensor के भी नाम से जाना जाता है। क्रिटिकली ये कंपोनेंट जो है हमारी गाड़ियों में लगा होता है फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम में। इसका जो प्राइमरी फंक्शन है वो मॉनिटर करना है फ्यूल के प्रेशर को और इसका डाटा सेंड करना है ईसीएम को। अब ईसीएम इस डाटा को रेगुलेट करता है और फ्यूल के अमाउंट को एडजस्ट करता है, जिससे कि हमारा इंजन की परफॉर्मेंस और फ्यूल एफिशिएंसी जो है वो बढ़ जाती है और इमिशन को कंट्रोल करता है ये। अब हम बात करते हैं इसकी लोकेशन के बारे में। जो फ्यूल प्रेशर sensor जो है वो टिपिकली लोकेट किया जाता है हमारे फ्यूल रेल यानी कि कॉमन रेल के अंदर ये आपको sensor देखने को मिल जाएगा और कुछ गाड़ियों में ये फ्यूल टैंक के अंदर भी आपको देखने को मिल जाएगा।
अब ये कैसे वर्क करता है? फ्यूल sensor जो है वो प्रेशर को जो है मेजर करेगा। मेजर करने के बाद इसका जो डाटा जो है वो ट्रांसमिट करेगा इलेक्ट्रिकल सिग्नल के थ्रू, जो कि हमारे ईसीयू पे जाएगा और ईसीयू इसके मुताबिक फ्यूल की डिलीवरी को एडजस्ट करेगा और फ्यूल को इंजेक्ट कराएगा। अब इससे जो है अगर हमारा फ्यूल का प्रेशर काफ़ी लो होगा या हाई होगा, इसका सीधा सीधा इफेक्ट हमारे इंजन के परफॉर्मेंस पे पड़ता है। तो इसलिए इस sensor की ज़रूरत पड़ती है हमारी गाड़ियों में। अब एक फ्यूल प्रेशर sensor अगर ख़राब हो तो उसके क्या क्या सिम्टम्स हो सकते हैं, इसको चलिए समझते हैं। अगर फ्यूल प्रेशर sensor ख़राब है तो सबसे पहले आपको चेक लाइट देखने को मिलेगी, जिसको आप डायग्नोस्टिक टूल के मदद से फाइंड आउट कर सकते हैं। दूसरा, poor engine performance. Engine performance काफ़ी ज़्यादा डाउन हो जाती है जब भी एक फॉल्टी फ्यूल प्रेशर sensor होता है। अब फ्यूल प्रेशर sensor ख़राब होने की वजह से एक इनकरेक्ट सिग्नल जाएगा, जिससे फ्यूल डिलीवरी जो है वो काफ़ी ज़्यादा इनकंसिस्टेंसी होगी, रफ आइडल हो जाएगा, हेजिटेशन होगी और इंजन जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल करेगा एक पावर को कंसिस्ट रखने के लिए। तीसरा आता है हमारा हार्ड स्टार्टिंग और नॉट स्टार्टिंग. अब जब भी हमारा फ्यूल प्रेशर sensor ख़राब है तो वो एक गलत सिग्नल प्रोवाइड करेगा जो कि ईसीएम पे जाएगा। इसकी वजह से ईसीएम ये रेगुलेट नहीं कर पाएगा कि उसे कितना इनफ फ्यूल भेजना है हमारे इंजन को स्टार्ट करने के लिए, जिसके कारण उसे काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्टी होगी स्टार्ट करने में व्हीकल को। तीसरा आता है रिड्यूस फ्यूल एफिशिएंसी। अब ये फ्यूल एफिशिएंसी कैसे रिड्यूस होगी? एक ख़राब फ्यूल प्रेशर sensor की वजह से ये भी हो सकता है कि क्या पता ज़्यादा फ्यूल बर्न हो या फिर कम फ्यूल बर्न हो। जो इंजेक्शन है, काफ़ी ज़्यादा फ्यूल भी इंजेक्ट किया जा सकता है, रिच मिक्सचर या फिर लीन मिक्सचर भी किया जा सकता है। दोनों कंडीशन में हमारी जो है फ्यूल की एफिशिएंसी घट जाएगी और इंजन जो है मोर फ्यूल की नेसेसरी, उसको ज़्यादा फ्यूल की मांग होगी अपने आप को एक मेंटेन करने के लिए और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल करेगा, जिसकी वजह से हमारा इस सफिशेंट फ्यूल जो है वो बर्न होगा और इंजन की परफॉर्मेंस जो है वो भी डाउन हो जाएगी और फ्यूल एफिशिएंसी भी रिड्यूस हो जाएगी। नेक्स्ट आता है इंजन मिसफायर। इंजन मिसफायर कैसे करेगा? जब भी फ्यूल का प्रेशर काफ़ी कम होगा, इसकी वजह से इंजन जो है मिसफायर करेगा। ड्यूरिंग एक्सेलेरेशन के का एक्सेलेरेशन और अंडर लोड कंडीशन में आपको महसूस होगा कि इंजन काफ़ी ज़्यादा जर्किंग कर रहा है और स्टेबल कर रहा है ड्यूरिंग ड्राइविंग के। नेक्स्ट आता है पुअर एक्सेलरेशन। अब फ्यूल का जो प्रेशर है वो मेंटेन नहीं है। अब फ्यूल का प्रेशर मेंटेन ना होने की वजह से इंजन की परफॉर्मेंस पे सीधा सीधा प्रभाव पड़ता है और इसके कारण जो है इंजन में वो काफ़ी ज़्यादा डिले आएगा पावर का। एक्सेलेरेशन के कारण, एक्सेलेरेशन के टाइम इंजन जो है काफ़ी ज़्यादा डिले करेगा और due to the improper fuel air fuel mixture के कारण जो है जो है पुअर एक्सेलेरेशन की कंडीशन आएगी। नेक्स्ट आता है black smoke from exhaust. In case fuel pressure sensor ख़राब है तो इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा फ्यूल जो है वो बर्न होगा। फ्यूल बर्न जब तो जब काफ़ी ज़्यादा फ्यूल बर्न होता है तो उसको हम कहते हैं रिच मिक्सचर। अब जो रिच मिक्सचर बर्न होगा, रिच मिक्सचर में हमारा जो है काफ़ी सारे जो पार्टिकल्स हैं वो बच जाएंगे, जिसकी वजह से हमें ब्लैक स्मोक हमारे को एग्जॉस्ट में से दिखाई देगा।
नेक्स्ट है हमारा फ्यूल लीकेज। कुछ केसेस में क्या होता है कि फ्यूल लीकेज के कारण भी है फ्यूल प्रेशर sensor जो है वो गलत रीडिंग प्रोवाइड करता है, तो इसमें भी जो है हमारे फ्यूल सिस्टम में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत देखने को मिलती है। नेक्स्ट आता है हमारा बैरोमेट्रिक प्रेशर sensor. अब बैरोमेट्रिक प्रेशर sensor को हम एक अलग अलग नामों से भी जानते हैं, जो है बैरोमेट्रिक एयर प्रेशर sensor और बारो sensor. अब ये जो sensor है हमारी गाड़ियों के अंदर इसलिए लगाया गया है, ये मेज़र करता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर को, यानी कि हवा के वेट को ये नापने का काम करता है और प्रोवाइड करता है इसकी इंफॉर्मेशन ईसीयू को और एडजस्ट करता है इसकी इसकी मदद से एयर और फ्यूल का मिक्सचर, इग्निशन टाइमिंग और अदर इंजन फंक्शंस को। अब ये इंजन जो है इंश्योर जो इंजन को ऑपरेट करने के लिए, एक एफिशिएंटली ऑपरेट करने के लिए लगाया जाता है ये sensor, जहाँ पे सी लेवल और हाई एल्टीट्यूड यानी कि पहाड़ों वाले इलाकों में ये sensor काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होता है, इसलिए ये sensor हमारी गाड़ियों में यूज़ किया जाता है। अब हम बात करते हैं इसकी लोकेशन के बारे में। जो लोकेशन जो है बैरोमेट्रिक प्रेशर sensor की, कुछ गाड़ियों में ये ईसीएम के अंदर इनसाइड द ईसीएम भी देखने को मिलता है और कुछ में मैनिफोल्ड एब्सोल्यूट प्रेशर sensor के अंदर भी ये इनबिल्ट किया जाता है और कुछ गाड़ियों में ये इंजन बे के अंदर भी लगाया जाता है, यानी कि इंजन कंपार्टमेंट के अंदर भी आपको देखने को मिल जाएगा काउल के नीचे। अब symptoms of faulty barometric pressure sensor क्या क्या हो सकते हैं। सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा इंजन चेक लाइट, जिसमें आपको कोड देखने को मिलेगा पी जीरो वन जीरो सिक्स और दूसरा पी टू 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 सेवन। दूसरी कंडीशन आती है पुअर फ्यूल इकोनॉमी। अब इनकरेक्ट बैरोमेट्रिक प्रेशर sensor की जो रीडिंग है वो हमारे ईसीयू को जो है इम्प्रॉपर फ्यूल एरो फ्यूल का मिक्सचर जो है वो प्रोवाइड करेगा हमारा ईसीयू। अब इसकी वजह से क्या होगा, इनएफिशिएंट फ्यूल कंजप्शन होगा, जिसकी वजह से हमें प्योर फ्यूल एफिशिएंसी देखने को मिलेगी गाड़ी के अंदर। नेक्स्ट आता है engine hesitation and stalling. If अगर ईसीयू जो है वो incorrect atmospheric pressure data collect कर रहा है तो उसकी वजह से हमारा जो इंजन जो है वो काफ़ी ज़्यादा हेजिटेट करेगा, स्टम्बल करेगा, स्पेशली ड्यूरिंग एक्सेलरेशन और क्लाइंबिंग हिल्स वाले एरिया में ये काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट आता है एक्सक्लूसिव इमिशन। अब एक्सक्लूसिव इमिशन कैसे होगा? अब एक जब भी बैरोमेट्रिक प्रेशर sensor ख़राब है तो इसकी वजह से डिसरप्ट होती है हमारी एरो फ्यूल की रेशो। अब एरो फ्यूल की रेशो जो डिसरप्ट होगी उसकी वजह से इंजन जो है वो काफ़ी ज़्यादा causing the engine to run rich, जो काफ़ी ज़्यादा टू मच फ्यूल जो है वो बर्न होगा, जिसकी वजह से हाई लेवल और अनबर्न गैसेस जो है इन द एग्जॉस्ट में आपको देखने को मिलेगी और ये कंट्रीब्यूट करेगा पॉल्यूशन को इंक्रीज करने में। नेक्स्ट आता है हमारा difficulty starting the engine. When जब बैरोमेट्रिक प्रेशर sensor फॉल्टी है उस केस में ईसीयू में fail to provide correct amount of the fuel. अब ईसीयू जो है वो फेल हो जाएगा एक करेक्ट अमाउंट प्रोवाइड करने में फ्यूल का, कि जिससे हमारी गाड़ी जो है वो स्टार्ट हो सके। इसकी वजह से लीडिंग जो है वो हार्ड स्टार्ट की कंडीशन भी हो जाती है और कभी-कभी स्टार्ट भी नहीं होती गाड़ी।
नेक्स्ट आता है रफ आइडल। अब रफ आइडल की कंडीशन क्या होती है? जब भी engine, this engine may run with unstable और rough idle due to incorrect air fuel mixture adjustment. कोई भी sensor खराब होता है तो उसका सीधा सीधा प्रभाव जो पड़ता है वो पड़ता है हमारा एयर और फ्यूल के मिक्सचर पे। अब इसकी वजह से जो हमारे अनस्टेबल होंगे आरपीएम और रफ आइडल होगा, ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी। अब ये जो ये चीज़ आप नोटिस कर सकते हो स्पेशली कब, जब आपकी गाड़ी किसी रेस्ट एरिया में खड़ी है या फिर ट्रैफिक में है, तब आपको देखने को मिलेगा कि अनस्टेबल है आरपीएम और काफ़ी ज़्यादा रफ आइडल है हमारा। नेक्स्ट आता है हमारा लॉस ऑफ पावर। अब पावर लॉस कैसे होगा? अब माल फंक्शनिंग, अब माल फंक्शनिंग जो हमारा बारोमेट्रिक प्रेशर sensor है उसका कैन कॉज, इसका जो सीधा प्रभाव पड़ता है इंजन के पावर लॉस के लिए, स्पेशली हाई एल्टीट्यूड। अब ये जो sensor जो है ये, ये लगाया ही इसलिए गया है कि जो वहाँ पे हमारे एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम है वहाँ के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। जहाँ पे भी एयर कम होती है उस जगह के लिए यूज़ किया जाता है। तो हाई एल्टीट्यूड पे इंजन को काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ेगा पावर को जनरेट करने के लिए, मेंटेन करने के लिए, तो इसकी वजह से आपको लॉस ऑफ पावर भी देखने को मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल करेगा एक इंजन। नेक्स्ट आता है हमारा ओ सी वी वाल्व यानी कि ऑयल कंट्रोल वाल्व। अब ऑयल कंट्रोल वाल्व जो है ये एक्चुएटर है जो कि यूज़ किया जाता है हमारे वी वी टी सिस्टम में। अब वी वी टी सिस्टम में इसका यूज़ इसलिए किया जाता है, इसकी मदद से हम इनटेक और एग्जॉस्ट के वाल्व की टाइमिंग को एडवांस और रिटायर्ड करते हैं और फ्यूल एफिशिएंसी को इम्प्रूव करते हैं और रिड्यूस करते हैं इमिशन को। इसी की वजह से जो है हम एक इंटरनली ई जी आर इफेक्ट देते हैं पेट्रोल इंजन के अंदर कि जिससे हम इमिशन को कम कर सकें। अब ये जो ओ सी वी वाल्व जो है वो लगा कहाँ होता है गाड़ियों में? अब ओ सी वी वाल्व जो है यूजुअली लोकेट किया जाता है सिलेंडर हेड के पास, या कुछ गाड़ियों में ये ऑयल पंप साइड यानी कि टाइमिंग साइड भी आपको देखने को मिल जाएगा मारुति की गाड़ियों में। नेक्स्ट आता है हमारा symptom of bad oil control valve. जब हमारा ऑयल कंट्रोल वाल्व ख़राब हो जाता है तो हमें क्या क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं इसको हम समझते हैं। अब जब भी हमारा ऑयल कंट्रोल वाल्व ख़राब होगा तो सबसे पहले हमें टीटीसी देखने को मिलेगी यानी कि इंजन चेक लाइट। अब जो टीटीसी आएगी वो कुछ इस टाइप से हो सकती है, P zero zero one zero intake camshaft position actuator circuit, और दूसरी है P zero zero one one intake camshaft timing over advance, कि ज़्यादा टाइमिंग एडवांस कर दी गई है। नेक्स्ट आता है हमारा पुअर एक्सेलरेशन। अब वी वी टी सिस्टम जो है वो हाईली ऑप्टिमाइज करता है हमारी power at a different speed पे।
अब जो माल फंक्शनिंग हमारा ओ सी बी वाल्व अगर ख़राब है तो उसकी वजह से केम शाफ्ट की टाइमिंग जो है वो एडजस्टमेंट ठीक से नहीं हो पाएगी, जिसका रिजल्टिंग हमें देखना पड़ेगा slow acceleration, lack of engine power हमें देखने को मिलेगी। नेक्स्ट आता है हमारा रफ आइडल। अब एक इनप्रॉपर ओ सी बी वाल्व का प्रभाव पड़ेगा हमारे वाल्व टाइमिंग पे। वाल्व टाइमिंग पे प्रभाव करने की वजह से क्या होता है, रफ और अनस्टेबल आइडल आरपीएम हमें आपको देखने को मिलेंगे। और ये नोटिस, ये आप ये नोटिस कर सकते हो न्यूली जब भी हमारी गाड़ी किसी रेस्ट एरिया में खड़ी है और आइडलिंग पर है। नेक्स्ट आता है हमारा रिड्यूस फ्यूल एफिशिएंसी। अब फ्यूल एफिशिएंसी कैसे रिड्यूस होगी? In case of O C B, O C B is unable, unable to properly, जब भी हमारा ओ सी बी जो है अनेबल प्रॉपरली रेगुलेट करेगा ऑयल फ्लो को, ये ऑयल फ्लो को प्रॉपरली रेगुलेट नहीं कर पाएगा, जिसकी वजह से वी बी टी सिस्टम जो है वो ढंग से काम नहीं कर पाएगा एफिशिएंटली, तो इसकी वजह से हमें फ्यूल एफिशिएंसी जो है वो हमारी घट जाएगी। अब इंजन स्टाइलिंग की भी कुछ इसकी वजह से दिक्कत आती है। सर वो ओ सी बी वाल्व जो है वो सीधा सीधा उसका कॉज जाता है हमारे इंजन टू स्टॉल, और this can happen if the valve timing become too advance. अगर वाल्व टाइमिंग काफ़ी ज़्यादा एडवांस हो जाएगी या काफ़ी ज़्यादा रिटायर्ड हो जाएगी तो इसकी वजह से जो है इम्प्रॉपर कंबक्शन होगा और कॉजिंग जो होगा engine to shut off unextendedly. Next आता है हमारा इंक्रीज एग्जॉस्ट इमिशंस। अब एग्जॉस्ट का इमिशन कैसे इंक्रीज होगा? अब एक faulty O C B can distribute the valve timing. अब ओ सी की, ओ सी बी की वजह से क्या होगा, जो वाल्व टाइमिंग है उसमें काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आएगी। अब इसकी वजह से engine to run inefficiently and burn fuel improperly, fuel जो है वो काफ़ी ढंग से नहीं जलेगा, जिसकी वजह से आपको देखने को मिलेगा हायर एमिशन, हायर एमिशन देखने को मिलेगा। और पॉसिबिलिटी ये भी हो सकती है कि आपकी गाड़ी एमिशन टेस्ट में फेल हो जाए। नेक्स्ट आता है इंजन नॉइस। अब एक डिफेक्टिव ओ सी बी जो है इसका कॉज होगा डायरेक्ट डायरेक्ट इंजन नॉइस से, specially from the valve train area. Valve train area से आपको यू के आपको कुछ आवाज़ सुनने को मिलेगी, जैसे टिक टिक और रैटिंग का साउंड आपको आएगा ड्यूरिंग द स्टार्टअप और एक्सेलरेशन के टाइम। नेक्स्ट आता है हमारा lack of power at high R P M. High R P M में हमें पावर लैक देखने को मिलेगा जब ओ सी बी वाल्व जो है वो ढंग से काम नहीं कर रहा है, तो कैम शाफ्ट की टाइमिंग में नॉट एडजस्टिंग प्रॉपरली, एडजस्ट जो कैम की शाफ्ट की टाइमिंग है वो काफ़ी ढंग से एडजस्ट नहीं होगी एज अ हायर आरपीएम, और जिसकी वजह से हमें पावर लैग देखने को मिलेगा जब आप एक्सेलरेट एक्सेलरेटिंग करोगे या मेंटेन करोगे अपने हाई आरपीएम को। नेक्स्ट आता है हमारा बूस्ट प्रेशर sensor. अब ये बूस्ट प्रेशर sensor किस लिए लगा हुआ है गाड़ियों के अंदर और ये क्या काम करता है? अब एक बूस्ट प्रेशर sensor जो है इसको हम माप sensor के नाम से भी जानते हैं और ये मैनिफोल्ड एब्सोल्यूट प्रेशर sensor के रूप में भी है।
ये इज़ एन इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट कंपोनेंट है इन टर्बो चार्जर और सुपर चार्जर इंजन्स के अंदर। जो टर्बो चार्जर और सुपर चार्जर इंजन्स जो होते हैं वहाँ उन गाड़ियों में बूस्ट प्रेशर sensor का यूज़ किया जाता है। ये बात है नोट करने वाली कि जहाँ पे बूस्ट प्रेशर sensor लगा है वो गाड़ी में या तो टर्बो चार्जर होगा या सुपर चार्जर मिलेगा आपको देखने को। अब इसका जो काम है वो क्या है, ये मेज़र करता है अमाउंट ऑफ प्रेशर, कि कितना प्रेशर है उसको ये मेज़र करेगा, क्रिएटेड बाय अ टर्बो और सुपर चार्जर। अब ये जो अमाउंट ऑफ प्रेशर है किसके द्वारा क्रिएट किया गया है, ये क्रिएट किया गया है टर्बो चार्जर और सुपर चार्जर के द्वारा। अब ये इस डाटा को सेंड करेगा ईसीयू को और ईसीयू इस इंफॉर्मेशन के बिहाफ पे एयर और फ्यूल के मिक्सचर को एडजस्ट करेगा, एडजस्ट करेगा और इंश्योर करेगा, इंश्योर करेगा कि इंजन जो हमारा रन कर रहा है एफिशिएंटली रन कर रहा है under the driving different condition के अंदर भी हमारा इंजन जो है वो अच्छे तरीके से रन कर रहा है। अब ये लोकेशन क्या होती है हमारे बूस्ट प्रेशर sensor की। अब बूस्ट प्रेशर sensor जो है यूजुअली माउंट किया जाता है इनटेक मैनिफोल्ड के अंदर या फिर near by the throttle body, और किस किसी में इंटरकूलर पाइप में भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब symptom of bad boost pressure sensor क्या क्या हो सकते हैं। सबसे पहले कोई भी sensor ख़राब होगा तो हमें इंजन चेक लाइट देखने को मिलेगी। अब बूस्ट प्रेशर sensor ख़राब होने की वजह से हमें जो डीटीसी देखने को मिलेगी वो होगी पी ज़ीरो टू थ्री सिक्स और पी ज़ीरो टू थ्री सेवन, ये दो आपको डीटीसी देखने को मिल सकती है। अब रिड्यूस इंजन पावर, अब इंजन की पावर कैसे रिड्यूस होगी? अब ईसीयू में limit engine power as protective measure when is detective the issue with the boost pressure sensor. अब ये जो होगा, या जब भी कोई बूस्ट प्रेशर sensor में कोई इफेक्ट आएगा तो इसकी वजह से ईसीयू की जो है, ईसीयू के पास एक इनकरेक्ट डाटा जाएगा, जिसकी वजह से जो है रिड्यूस इंजन की पावर काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो जाएगी और the vehicle will feel under powered and may struggle to accelerate. अब व्हीकल जो है वो काफ़ी ज़्यादा फील करेगा, अंडर पावर्ड होगा और स्ट्रगल करेगा एक्सेलरेशन के टाइम। तीसरा आता है हमारा पुअर एक्सेलरेशन। अब पुअर एक्सेलरेशन कैसे होगा? इनकरेक्ट बूस्ट प्रेशर sensor का जो डाटा है ईसीयू जो रिड्यूस करेगा बूस्ट लेवल को और लीडिंग करेगा sluggish acceleration and decrease engine performance जो है डिक्रीज हो जाएगी। जो व्हीकल में feel slow and unresponsible particularly under load और ड्यूरिंग हैवी एक्सेलरेशन। नेक्स्ट आता है हमारा book black smoke from exhaust. अब ब्लैक स्मोक कैसे आएगा एग्जॉस्ट के अंदर? अब एक फॉल्टी बूस्ट प्रेशर sensor के कारण हमारा ओवर रिच फ्यूल मिक्सचर जो है वो बर्न करेगा। When too much fuel is being burn, अगर ज़्यादा फ्यूल बर्न होता है तो ज़्यादा फ्यूल बर्न होने की वजह से हमें फ्यूल ब्लैक स्मोक की कंडीशन हमें देखने को मिलती है, क्योंकि उसमें जो हमारे पार्टिकल्स जो होते हैं अनबर्न फ्यूल के वो काफ़ी ज़्यादा बच जाते हैं, जिसकी वजह से हमें ब्लैक स्मोक देखने को मिलता है।
नेक्स्ट आता है हमारा प्योर फ्यूल इकोनॉमी। अब प्योर फ्यूल इकोनॉमी कैसे होगी? जब when in जो हमारा बूस्ट प्रेशर की जो रीडिंग है वो इनकरेक्ट होगी तो इसकी वजह से ई सी यू जे में जो इंजेक्ट करेगा वो मोर फ्यूल इंजेक्ट कर देगा देन नेसेसरी लीडिंग। इसकी वजह से जो हमें डिफेक्ट आएगा वो आएगा हमारा पुअर फ्यूल एफिशिएंसी। एफिशिएंसी जो है वो काफ़ी ज़्यादा घट जाएगी और this can cause your vehicle to burn more fuel than normal. इसकी वजह से हमारा जो फ्यूल जो है वो काफ़ी ज़्यादा बर्न होगा एक नॉर्मल कंडीशन के द्वारा, जिसकी वजह से हमारे जो है फ्यूल एफिशिएंसी काफ़ी ज़्यादा घट जाएगी। अब नेक्स्ट आता है हमारा इंजन मिसफायर। अब इनकरेक्ट बूस्ट प्रेशर डाटा जो है वो हमारा सीधा सीधा इफेक्ट करता है हमारे एयर और फ्यूल के मिक्सचर को। अब जिसकी वजह से हमारे को इंजन मिसफायर की कंडीशन भी आ सकती है एज अ हंड्रेड हाई लोड और ड्यूरिंग एक्सेलरेशन के टाइम पे आपको मिसफायरिंग देखने को मिलेगी। मिसफायरिंग की वजह से जर्किंग, हेजिटेशन और even engine damage in a left unresolve की भी प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट आता है टर्बो लैग। टर्बो लैग कैसे करेगा? अब फॉल्टी बूस्ट प्रेशर sensor की वजह से जो है can increase turbo lag. Turbo lag जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। When the turbo charger is slow to build boost resulting in delay throttle response. अब टर्बो चार्जर जो है कुछ कंडीशन में जैसे हम ई टर्बो चार्जर यूज़ करते हैं तो वो वर्क करता है हमारे आइडल आरपीएम पे ही वर्क करना स्टार्ट कर देता है। उसके लिए हम जो यूज़ करते हैं वैक्यूम का यूज़ करते हैं। अगर एक proper boost pressure sensor work नहीं कर रहा होगा तो ईसीयू के पास गलत रीडिंग जाएगी। गलत रीडिंग की वजह से जो उसका डायफ्राम है वो गलत तरीके से काम करेगा हमारे टर्बो चार्जर का। अब टर्बो चार्जर का जो डायफ्राम है वो गलत तरीके से ऑपरेट होगा, तो ऑपरेट होने की वजह से जो उसकी फिंग्स जो है वो फिंग्स प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर पाएगी, जिसकी वजह से जो है उसका रिस्पॉन्स जो है टर्बो चार्जर का काफ़ी ज़्यादा जो है स्लो हो जाएगा और टर्बो लैग की कंडीशन भी आपको देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट आता है हमारा फ्यूल टेम्परेचर sensor. अब फ्यूल टेम्परेचर sensor जो है वो किस लिए लगाया गया है हमारी गाड़ी? अब फ्यूल टेम्परेचर sensor जो है वो एक इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे व्हीकल फ्यूल सिस्टम के अंदर, specially modern fuel injection system के अंदर। अभी जो रोल प्ले करता है हमारी गाड़ियों के अंदर वो प्ले करता है temperature of the fuel. Fuel का टेम्परेचर जो है वो क्या है उसको मेजर करने का काम करता है और इसका डाटा जो है वो ईसीयू को सेंड करता है। अब ईसीयू इस इंफॉर्मेशन से फ्यूल की डिलीवरी को एडजस्ट करता है, इंश्योर करता है optimal fuel efficiency and emission को कंट्रोल करने के लिए। अब फ्यूल टेम्परेचर का क्या इफेक्ट होता है हमारे आ, किसी भी कार के कंबशन में, वो होता है उसकी डेंसिटी। अगर फ्यूल टेम्परेचर जो है, fuel temperature can affect fuel density and combustion, so adjusting fuel delivery based on its temperature mainly maintain consist engine performance under various condition. अब फ्यूल डेंसिटी का जो बहुत फ़र्क पड़ता है टेम्परेचर के हिसाब से। अब टेम्परेचर जो है वो भी हमारे जो कम्बक्शन होता है उसके ऊपर इफेक्ट डाल सकता है। तो इसके लिए हमने एक फ्यूल टेम्परेचर sensor का यूज़ किया अपनी गाड़ियों के अंदर। अब लोकेशन जो है द फ्यूल टेम्परेचर sensor जो है वो यूज़ टिपिकली जो है लोकेट किया जाता है हमारे कॉमन रेल के अंदर ही आपको देखने को मिल जाएगा फ्यूल टेम्परेचर sensor. अब फंक्शन क्या है फ्यूल टेम्परेचर sensor का, ये समझते हैं। अब जो फ्यूल टेम्परेचर sensor है वो इंश्योर करता है ईसीयू को तो अराउ how hot और कोल्ड द फ्यूल. अब फ्यूल जो है वो ज़्यादा हॉट है या कोल्ड है। When the temperature is increase, जब टेम्परेचर इंक्रीज होगा इट्स बिकम लेस डेंस। अब जब टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो उसमें हमारे फ्यूल की जो डेंसिटी होगी वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगी और रिक्वायर्ड एडजस्टमेंट टू एयर और फ्यूल के मिक्सचर को। अब इसकी वजह से हमें एयर और फ्यूल के मिक्सचर को एडजस्ट करना पड़ जाएगा, जिसकी वजह से हमारी स्टोइकियोमेट्रिक रेशो बनी रहे, लाइक लीन रनिंग, ठीक है। अब conversely when fuel is colder, अगर फ्यूल कोल्ड है, कोल्ड कंडीशन में होगा तो बेसिकली फ्यूल कोल्ड ही होगा, तो इससे क्या होगा, फ्यूल इज डेंसर, फ्यूल को ज़्यादा ही डेंसर हो जाएगा, डेंसिटी उसकी ज़्यादा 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 बढ़ जाएगी। तो इसमें भी जो हमारे ईसीयू को एडजस्ट करना पड़ेगा और इंजेक्शन को according to the optimise combustion. इस केस में भी हमारे एयर फ्यूल को मिक्सचर को ईसीयू को एडजस्ट करना पड़ेगा। अब हम समझते हैं symptom of bad fuel temperature sensor के क्या क्या हो सकते हैं। सबसे पहले हमें देखने को मिलेगी engine check light. Engine check light में हमें देखने को मिलेगा जो हमें कोड आएगा जब हम स्कैनिंग टूल का कनेक्ट करेंगे तो P zero one zero eight. Difference difference model में डिफरेंट डी टी सी का कोड हो सकता है। अब दूसरा है हमारा पुअर फ्यूल एफिशिएंसी। अब एफिशिएंसी कैसे घट जाएगी? अब जब भी कोई sensor इनकरेक्ट डाटा प्रोवाइड करेगा ईसीयू को तो ईसीयू डिलीवर कर देगा टू मच या तो रिच मिक्सचर या टू मच या तो लीन, या तो ज़्यादा फ्यूल इंजेक्ट कर देगा या कम फ्यूल इंजेक्ट करेगा, जिसका सीधा सीधा प्रभाव हमारे फ्यूल एफिशिएंसी पे पड़ेगा, जिसकी वजह से engine consume more fuel than necessary. Engine को जितना फ्यूल चाहिए उससे ज़्यादा होगी वो खपत करेगा, स्पेशली इस वेरिंग ड्राइविंग कंडीशन और अंडर लोड। लोड कंडीशन में और वेरी ड्राइविंग कंडीशन में इंजन जो है वो काफ़ी ज़्यादा फ्यूल की खपत करेगा। नेक्स्ट आता है हार्ड स्टार्टिंग। अब हार्ड स्टार्टिंग की कंडीशन कैसे आएगी? अब जब एक फॉल्टी टेम्परेचर sensor है, इसकी वजह से हार्ड स्टार्टिंग की हार्ड स्टार्टिंग की प्रॉब्लम आ सकती है, स्पेशली इन एक्सट्रीम हॉट और कोल्ड कंडीशन, या तो काफ़ी ज़्यादा हॉट कंडीशन हो या फिर काफ़ी ज़्यादा कोल्ड कंडीशन हो। इसके कारण जो इनकरेक्ट फ्यूल टेम्परेचर डाटा जो जाएगा हमारे ईसीयू के पास, तो उससे रॉन्ग अमाउंट ऑफ फ्यूल जो है वो इंजेक्ट किया जाएगा, जिसकी वजह से स्टार्टअप करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आएगी, डिफिकल्टी आएगी इंजन को स्टार्ट होने में। नेक्स्ट आता है हमारा रफ आइडल। अब रफ आइडल में क्या है? An improper fuel air mixture. अब इम्प्रॉपर फ्यूल एयर मिक्सचर का जो ड्यू है, ड्यू टू फॉल्टी sensor, उसकी वजह से जो ईसीयू रीडिंग करेगा, ईसीयू के पास जो डाटा जाएगा उसकी वजह से एरो फ्यूल का मिक्सचर जो है काफ़ी ज़्यादा इम्प्रॉपर हो जाएगा और इसकी वजह से आइडल जो है हमारे काफ़ी रफ हो जाएंगे आरपीएम। और you may notice engine vibrate करेगा और running uneven when the engine as a rest condition. Rough idle आपको रेस्ट कंडीशन में आपको देखने को मिल जाएगा कि आपके जो आइडल है वो काफ़ी ज़्यादा रफ है।
नेक्स्ट आता है poor engine performance. Engine performance जो घट जाएगी, वो कैसे घटेगी? एक बैड फ्यूल टेम्परेचर sensor की वजह से। Can cause engine to experience reduce power, उसकी पावर रिड्यूस हो जाएगी, स्लजेस एक्सेलेरेशन हो जाएगा, जिस happen because ECU is not deliver the current amount of fuel. ये सब होगा जब हमारा ECU correct amount of fuel deliver नहीं करेगा, इसके कारण हमारा जो है पावर का काफ़ी ज़्यादा लॉस होगा। छठा आता है हमारा इंजन मिसफायर। अब इंजन मिसफायर की कंडीशन कैसे आएगी? इनकंसिस्टेंटली फ्यूल डिलीवरी। जब फ्यूल डिलीवरी जो है उसके अंदर कुछ फॉल्ट होगा, फॉल्टी टेम्परेचर के फॉल्टी टेम्परेचर sensor की जो रीडिंग होगी उसकी वजह से हमारा इंजन मिसफायर की कंडीशन आएगी। अब ये होता कैसे है? जब भी एयर और फ्यूल का mixture is not optimal, air और फ्यूल का मिक्सचर जो है इनकरेक्टली है, इसकी वजह से जो हमारा कंबक्शन है वो इनकम्प्लीट हो रहा है, तो उस कारण में हमें रफ रनिंग और हेजिटेशन ड्यूरिंग ड्राइविंग हमें ये चीज़ें देखने को मिलेगी, जिसकी वजह से इंजन मिसफायरिंग करेगा। नेक्स्ट आता है हमारा इंक्रीज इमिशन। अब इमिशन इंक्रीज कैसे होगा? अगर फ्यूल का टेम्परेचर जो है, फ्यूल टेम्परेचर sensor फॉल्टी है, इस केस में क्या होगा? इंजन रन करेगा, रिच मिक्सचर पे भी रन कर सकता है, लीन मिक्सचर पे भी रन कर सकता है। उसकी वजह से कॉजिंग जो है हमारा कंबक्शन जो है वो इनकम्प्लीट होगा। इनकम्प्लीट होने की वजह से जो रिजल्ट आएगा वो आएगा इंक्रीज इमिशन। इमिशन जो है वो इंक्रीज हो जाएंगे, या तो इंजन रिच मिक्सचर पे रन करेगा या फिर लीन मिक्सचर पे रन करेगा। इन दोनों कंडीशन में हमारे जो है इमिशन जो है वो इंक्रीज होने के हो जाएंगे। अब which might make it harder to pass an emission test, इसकी वजह से जो हमारा इमिशन टेस्ट है उसमें हमारा व्हीकल फेल हो सकता है। नेक्स्ट आता है हमारा स्टैलिंग और हेजिटेशन। इनकरेक्ट फ्यूल डिलीवरी के कारण जो है एक बैड sensor के कारण जो इंजन में कुछ ये भी प्रॉब्लम आ सकती है कि इंजन स्टैलिंग और काफ़ी हेजिटेट करे ड्यूरिंग एक्सेलरेशन के अंदर। एक्सेलरेशन के टाइम आपका इंजन जो है काफ़ी ज़्यादा कांपेगा। हम जो इंजन जो है इंजन में stall when come to a stop और hesitate when pressing the acceleration. जब भी आप इंजन को स्टॉप करोगे या कोई एक्सेलेटर पेडल को प्रेस करोगे तब आपको कुछ हेजिटेशन महसूस होगी कि इंजन काफ़ी ज़्यादा कांप रहा है। नेक्स्ट आता है हमारा बैटरी टेम्परेचर sensor. अब बैटरी टेम्परेचर sensor काफ़ी लोग कवर नहीं करते हैं, ये भी एक यूजफुल चीज़ है जो हमारी गाड़ियों में यूज़ की जाता है। अब बैटरी टेम्परेचर sensor जो है कंपोनेंट जो है फाउंड किया जाता है हमारी मॉडर्न कार के अंदर हमें देखने को मिलेगा, स्पेशली those advance charging system. हमारे जो चार्जिंग सिस्टम है उसको एडवांस करने के लिए यूज़ किया गया है। इसका जो बेसिकली फंक्शन है वो मॉनिटर करना है बैटरी के टेम्परेचर को, monitor temperature of the vehicles battery का, ठीक है। और इसके जो इन्फॉर्मेशन है वो ईसीयू को प्रोवाइड करता है और ईसीयू इसके बिहाफ पे जो है डाटा को एडजस्ट करता है चार्जिंग रेट को। इसकी वजह से जो है चार्जिंग रेट को एडजस्ट करता है ईसीयू।
Battery based on its temperature ensuring safe and efficient charging. जो बैटरी जो है वो एफिशिएंसी चार्ज हो, ओवर चार्ज ना हो, अलग अलग पैरामीटर्स पे जो बैटरी का जो चार्जिंग कंडीशन होती है उसको यह फॉलो अप करता है। अब इसको हम समझते हैं लोकेशन ऑफ क्या होगी इसकी। The battery temperature sensor की जो लोकेशन होती है लोकेट, लोकेट नियर और द बैटरी. अभी जो नेगेटिव केबल पे है ना, नेगेटिव केबल पे आपको एक ब्लैक कलर का जो चीज़ें देखने को मिलेगी, इसे हम बोलते हैं बैटरी टेम्परेचर sensor. अब इसका फंक्शन क्या है, फंक्शन समझते हैं हम इसको। जब बैटरी टेम्परेचर sensor जो है वो, वो हेल्प करता है, मेंटेन करता है हेल्थी और लॉन्गेटिव ऑफ द बैटरी. अब ये प्रिवेंटिंग ओवर चार्जिंग, बैटरी को ओवर चार्जिंग से बचाने के लिए when the battery get too hot, battery ज़्यादा गर्म हो जाएगी तो ये sensor जो है सिग्नल प्रोवाइड करेगा ईसीयू को, रिड्यूस कर देगा, स्टॉप कर देगा चार्जिंग को, कि जिससे हमारी बैटरी डैमेज ना हो। नेक्स्ट है इंश्योरिंग ऑप्टिमल चार्जिंग। अब इन कोल्ड कंडीशन, अब कोल्ड कंडीशन में द sensor जो है वो इंश्योर करेगा द चार्जिंग रेट इंक्रीज कर देगा, इंक्रीज टू इंक्रीज कर देगा, जिसकी वजह से हमारी बैटरी जो है वो battery reduce ability to charge efficiency at a lower temperature. Battery जो है वो काफ़ी अच्छे से चार्ज होगी एक लो टेम्परेचर पे भी। थर्ड आता है हमारा preventing under charge. If the battery too is too cold, अगर बैटरी काफ़ी ज़्यादा कोल्ड है तो जो sensor जो है वो हेल्प करेगा, एडजस्टिंग करेगा, adjust the charging to ensure to reach a fully charge safely. जो बैटरी जो है वो काफ़ी फुल्ली चार्ज हो जाए वो भी स्पेशियस सेफली। इसका यही कहा, ये जो हमारा बैटरी टेम्परेचर sensor है ये बैटरी की सेफ्टी के पर्पज़ के लिए लगाया गया है कि बैटरी ओवर चार्ज ना हो, अंडर चार्ज रहे और अलग-अलग वेदर कंडीशन पे प्रॉपर तरीके से चार्ज हो सके। अब हम बात करते हैं symptom of bad battery temperature sensor. अगर हमारा बैटरी टेम्परेचर sensor ख़राब है तो क्या-क्या दिक्कतें हमें आ सकती है। ओवर चार्जिंग और अंडर चार्जिंग ऑफ बैटरी। अब ओवर चार्जिंग और अंडर चार्जिंग की एक प्रॉब्लम इसमें क्रिएट हो सकती है, क्योंकि जब एक बैटरी टेम्परेचर sensor ख़राब होता है तो वो improve charging behaviour, charging behaviour में काफ़ी बदलाव आ जाएगा, क्योंकि इससे एक गलत टेम्परेचर डाटा सेंड होगा ईसीयू को, जिसकी वजह से ईसीयू या तो उसे ओवर चार्ज कर देगा या फिर उसे अंडर चार्ज करेगा बैटरी को। ओवर चार्जिंग से क्या होगा कि हमारी बैटरी जो है वो ओवर हीटेड होगी और लीडिंग द बैटरी फेलियर और लीकेज की प्रॉब्लम भी आ सकती है। और अंडर चार्जिंग से ये प्रॉब्लम आएगी may leave the battery with insufficient power, but battery के अंदर इनसफिशिएंट पावर नहीं होगी और कॉजिंग जो होगा स्टार्टिंग इशू होगी और पुअर परफॉर्मेंस होगी हमारे इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स के लिए। बैटरी लाइट और check light, engine check light, हमें बैटरी की लाइट देखने को मिलेगी हमारे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में और इंजन चेक लाइट भी आ सकती है। माल फंक्शन ऑफ बैटरी जो है battery temperature sensor can trigger battery warning light और इंजन चेक लाइट को ट्रिगर कर देगा, जो कि हमारे डैशबोर्ड यानी कि इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में हमारे को देखने को मिलेगी।
और this happen because ECU detected incorrect signal. ये सब होगा जब ईसीयू को एक इनकरेक्ट सिग्नल प्रोवाइड होगा sensor की तरफ से, और इससे हमारा इंडिकेटेड प्रॉब्लम जो होगी वो चार्जिंग सिस्टम में आएगी। लास्ट आता है हमारा डिफ़िकल्टी स्टार्टिंग द व्हीकल। अब एक फॉल्टी sensor जो है इसकी वजह से बैटरी चार्ज प्रॉपरली नहीं हो पाएगी, जिसकी वजह से जो रिजल्ट आएगा बैटरी जो है वो इनफ चार्ज होल्ड करके नहीं रख पाएगी और कोल्ड वेदर स्टार्टिंग इशू आएगा are common when the sensor is fail. जब भी sensor फेल हो जाएगा और डिटेक्ट करेगा and adjust the for the lower temperature. Next हम बात करते हैं fuel filter water detection sensor. अब ये जो sensor है ये यूज़ होता है हमारे डीजल इंजन्स के अंदर। अब डीजल इंजन्स में ये डीजल फिल्टर के पास लगा हुआ होता है। Fuel filter water detection sensor को हम वाटर इन फ्यूल sensor के नाम से भी जानते हैं। एक क्रिटिकल कंपोनेंट्स है जो कि हमारे डीजल इंजन और गैसोलीन इंजन में यूज़ किया जाता है। प्राइमरी फंक्शन जो होता है इसका ये जो डिटेक्ट करता है presence of water in a fuel, water कितना प्रेजेंस है हमारे फ्यूल के अंदर उसको ये डिटेक्ट करता है और इसके एक्यूमुलेट करता है फ्यूल फिल्टर को और can lead the serious problem because it's it's can cause of corrosion. इसके कारण कोरोजन यानी कि जंग की प्रॉब्लम आ सकती है, जिससे हमारे इंजेक्टर डैमेज हो सकते हैं और पुअर इंजन परफॉर्मेंस हमें देखने को मिल सकती है। अब ये जो sensor है ये sensor यूजुअली जो है integrated with the fuel filter के साथ इंटीग्रेटेड किया जाता है और वाटर सेपरेट किया जाता है एंड अलर्ट करता है to drive where the water has collected to the level that needed drain. जब भी वाटर कलेक्टेड लेवल से ज़्यादा हो जाता है ये नीडेड ड्रेन के लिए ये इंडिकेट करता है। This help to prevent water from entering the fuel injector और other sensitive parts of the engine. अब ये जो है ये हेल्प करता है प्रिवेंट हेल्प करता है प्रिवेंट फ्यूल इंजेक्टर्स को बचाने के लिए और अदर हमारे फ्यूल सिस्टम के जो सेंसिटिव पार्ट्स होते हैं उसको बचाने के लिए हेल्प करता है। अब बात करते हैं लोकेशन। अब लोकेशन क्या होती है हमारे वाटर डिटेक्शन sensor की। The sensor is typically located at the bottom of the fuel filter और वाटर सेपरेटर। अभी जो फ्यूल फिल्टर है हमारे डीजल गाड़ियों में ऐसे फ्यूल फिल्टर आते हैं उनके नीचे आपको ये देखने को मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं जब हमारे symptoms of a bad fuel filter water detection sensor. अब जब भी ये sensor ख़राब होगा तो क्या क्या चीज़ें हमें देखने को मिलेगी। Water in fuel warning light हमारे को देखने को मिलेगी। एक बैड sensor के जो है वो ट्रिगर करेगा water in fuel warning light जो है वो ग्लो करेगी, हमें डैशबोर्ड में दिखाई देगी और बार बार ये फ्लैश करेगा और साइन जो है हमें देखने को मिलेगा। अब इसे सीरियस इस sensor में fail to trigger warning light, warning light हमारे को देखने को मिलेगी हमारे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में। दूसरा engine performance issue, engine performance में काफ़ी ज़्यादा इशू देखने को मिलेगा। अगर कोई ये sensor ख़राब होता है तो ये डिटेक्ट करेगा कि वाटर जो है एंटायर फ्यूल सिस्टम में है, जिसकी वजह से इंजन जो है वो अपनी परफॉर्मेंस को इस्टेब्लिश नहीं कर पाएगा। सिम्टम जो होगा रफ आइडल देखने को मिलेगा हमारे को, मिसफायर देखने को मिलेगा, हेजिटेशन देखने को मिलेगा और साथ के साथ पावर लॉस होगा। वाटर जो है वो वाटर इन द फ्यूल जो है वो डिसरप्ट कर देता है हमारे कम्बशन प्रोसेस को। वाटर जो है हमारे रेजिस्टेंस की तरह एक काम करेगा हमारे कम्बशन प्रोसेस के अंदर। तीसरा आता है हमारा लीडिंग और different difficulty starting the engine. अब इंजन स्टार्ट करने में क्या डिफिकल्टी आती है? वाटर इन द फ्यूल, और जब भी वाटर होगा फ्यूल के अंदर तो इंजन जो है वो हार्ड स्टार्टिंग करता है और प्रिवेंट करता है engine from starting all together. एक फॉल्टी sensor जो है वो अलर्ट करेगा कि ड्राइवर को द प्रेजेंस ऑफ वाटर। अब वो बार बार हमारे को ये इंडिकेट करेगा कि इसके अंदर वाटर है, और जिसकी वजह से ईसीयू जो है वो प्रॉपर तरीके से जो है मिक्सर को सेट नहीं कर पाएगा और इस चक्कर में हमें हार्ड स्टार्टिंग का इशू भी आ सकता है। नेक्स्ट आता है हमारा रिड्यूस फ्यूल एफिशिएंसी। अब इन द sensor, ये sensor is fail है, sensor फेल होने के कारण जो है water entire the fuel system, हमें ये मान लिया जाता है कि जो वाटर है वो हमारे फ्यूल सिस्टम में है इस टाइम, तो इसके कारण जो है इंजन जो है रिड्यूस कर देगा। It's can reduce engine efficiency. इसका सीधा सीधा प्रभाव हमारे इंजन की एफिशिएंसी पे आएगा। और जो इंजन जो यूज़ करेगा, the engine में use more fuel than usually. Engine जो है मोर फ्यूल यूज़ करेगा, जिससे हमारे फ्यूल की इकोनॉमी है जो काफ़ी ज़्यादा घट जाएगी। This happen जो होगा वो वाटर के lower lower the fuel combustion quality, water की वजह से जो है कंबक्शन की जो क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा घट जाएगी। नेक्स्ट आता है हमारा कोरोटेड फ्यूल सिस्टम कंपोनेंट्स। अब वाटर होने की वजह से जो है फ्यूल सिस्टम में जंग लगने का भी खतरा बढ़ जाता है, जिससे हमारे मेटल के कंपोनेंट्स आएगा fuel fuel injector, fuel pump, fuel line जो है वो कोरोटेड हो सकती है और डैमेज हो सकती है। नेक्स्ट है हमारा फ्यूल सिस्टम डैमेज। अब अगर water, if may water makes its a way pass the fuel filter due to the faulty sensor, अगर वाटर जो है वो फ्यूल फिल्टर सिस्टम को फ्यूल फिल्टर सिस्टम से एंटर कर पास आउट होके हमारे फ्यूल लाइन में एंटर कर जाएगा, तो इससे क्रिटिकली कंपोनेंट जो है हमारे डैमेज हो सकते हैं, like fuel injector, high pressure pump जो है इससे जो है डैमेज हो सकते हैं और इसके कारण जो है इंजन बिहेवियर जो है काफ़ी ज़्यादा बदल सकता है, जैसे स्टैलिंग और कम्प्लीटली इंजन फेलियर की कंडीशन भी आपको देखने को मिल सकती है। फ्रीक्वेंट इंजन स्टैलिंग, अब फ्रीक्वेंटली इंजन स्टैलिंग का हमारा क्या मतलब है? वाटर जो होगा हमारे फ्यूल सिस्टम में उससे इंजन स्टैलिंग करेगा, सडनली हमारे को लॉस ऑफ पावर देखने को मिलेगा ड्यूरिंग ऑपरेशन के कारण। और फॉल्टी sensor जो है वो फेल करेगा to alert the presence of a water lead to dangerous driving situation where the engine suddenly loss power. अब इसकी वजह से जो है मेन इफेक्ट जो पड़ेगा हमारे कंबशन पे पड़ेगा, जिससे कंबशन प्रॉपर नहीं हो पाएगा तो कभी-कभी हमें जो है पावर लॉस देखने को मिल सकता है और इसी के कारण जो है इंजन फ्रिक्वेंटली जो है स्टेलिंग करेगा, फ्रिक्वेंसी, फ्रिक्वेंटली प्रॉपर वे में काम नहीं कर पाएगा। तो ये होते हैं कुछ हमारे bad symptom of water detection sensor. यहीं पे हमारा जो है आज का टॉपिक होता है समाप्त। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं।